नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 जून 2023 के जो हमारे एक्सप्लेन पेज के आर्टिकल्स बचे हुए थे उनके बारे में। ठीक है, ये वीडियो तो कल शाम को आपको मिलना था पर अभी मिल रहा है। ठीक है, वैसे आज संडे है, कोई इशू होना नहीं चाहिए आपको। देखो, चार आर्टिकल्स हैं, चारों की ब्रीफिंग लेंगे। फर्स्ट, बाईजूस है ना, बहुत ज़्यादा ट्रबल का सामना कर रहा है और डर है कि कहीं कॉलेप्स ना कर जाए, और कॉलेप्स अगर करेगा तो स्टार्टअप इकोसिस्टम के लिए एक बहुत बड़ा झटका होगा। दूसरा, समोसा कॉकस ये क्या है वो हम समझेंगे। तीसरा, इंडिया यूएस डील में किन किन पॉइंट्स पर हमें एक बार ध्यान देना है, एक बार वही चीज़ें रिकैप होंगी जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, बट एक कहते हैं ना कि लगभग एक मिनट के अंदर अंदर रिवाइज कर देंगे जो मेन मेन पॉइंट्स हैं उनको। और एक हम देखेंगे कि जो फॉरेस्ट गार्ड्स हैं उनको केवल गन देने से काम नहीं चलेगा कि हाँ आपने गन दे दिया और फिर वो प्रोटेक्टेड है, नहीं। क्या होता है कि पोचर्स है ना, इलीगल हंटर्स, वो कहीं ना कहीं फॉरेस्ट गार्ड्स को क्या करते हैं, अटैक कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है। और अभी रिसेंटली दो डेथ्स देखने को मिली। तो ऐसी परिस्थितियों में समझते हैं कि अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा क्या प्रोविजंस कर रखे हैं, फॉरेस्ट गार्ड्स को क्या क्या पावर्स दी हुई हैं, वो हम समझेंगे। तो ये कुछ आर्टिकल्स इनके बारे में देखते हैं हम डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है बाईजूस की ट्रबल क्या है। देखो, एजुकेशन टेक स्टार्टअप, ठीक है, एड टेक स्टार्टअप बोल सकते हैं इनको। तो आप जानते हो कि पेंडेमिक के टाइम पे जिस तरीके से आ, ये जो ऑनलाइन एजुकेशन का सिस्टम राइज हुआ था और उसमें बहुत इन्वेस्टमेंट भी आया था, बड़ी बड़ी कंपनियां राइज हुई, ठीक है, जैसे स्टार्टअप्स के पॉइंट ऑफ, जैसे अनअकैडमी का नाम भी आपने सुन लिया, ठीक है, इसके अलावा ये बाईजूस का हम नाम देख ही रहे हैं, लंबी लिस्ट है, बहुत लंबी लिस्ट है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट ज़बरदस्त हुआ उस टाइम पे, बाईजूस में बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट हुए। अब समस्या ये आ रही है कि बाईजूस है वो रिटर्न नहीं कर पा रहा है। रिटर्न क्यों नहीं कर पा रहा है, इसके पीछे हम तो समझते हैं, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूँ आप पढ़ते हो, कि ऑनलाइन सिस्टम में आपने इन्वेस्ट कर दिया, ये सारा सर्विस का खेल है। अब इसमें अगर डिमांड अगर रुक जाती है एक बार, तो डिमांड इस तरीके से रुकती है कि दोबारा हो सकता है कि दूसरे कई ऑल्टरनेट खड़े हो जाते हैं तो आपकी तरफ वापस से ना आए कस्टमर या एक स्टूडेंट। तो इस चक्कर से क्या हो गया कि बाईजूस का अभी मामला थोड़ा सा डगमगाया हुआ है। अब होता क्या है वहाँ पर कि बाईजूस के डायरेक्टर जीवी रविशंकर, ठीक है, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया, ठीक है जी, विवियन वू, इन्होंने रिज़ाइन कर दिया। मतलब कहने का मतलब ये है कि टॉप लीडर्स जो है ना बाईजूस के, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है। अब ये क्या कॉर्पोरेट में कन्वर्ट हो गया था, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, एजुकेशन को कॉर्पोरेट में कन्वर्ट करना ये कहीं ना कहीं रिस्क वाली मामला हो जाता है। और नॉर्मल हो चुका है ये ट्रेंड, बाईजूस ने, अनअकैडमी ने जो ट्रेंड डाला है वो कहीं ना कहीं बाकी जगहों पर भी देखने को मिल रहा है। पर वही चीज़ है कि बाईजूस अभी ज़्यादा खतरे में है, बाकी अभी तक औरों का तो दिख नहीं रहा है। बाकी हाँ, परिस्थिति देखो सबकी ख़राब है, ठीक है, क्योंकि ये एक अपने आप में बहुत बड़ी आयरनी है। कहने को तो कहा जाता है कि सरस्वती और लक्ष्मी दोनों साथ में नहीं रह सकती, ठीक है ना, क्योंकि जब आप सरस्वती की गेन कर लेते हो तो उस टाइम पर आपके दिमाग में ये रहती है कि आपके अंदर एक मैच्योरिटी लेवल आने शुरू हो जाती है, ठीक है, आपकी भूख रुकनी शुरू हो जाती है। और वहीं पर अगर आप ज़्यादा पैसे वाले लोगों को उसमें घुसेड़ दोगे तो सरस्वती कॉम्प्रोमाइज़ होगी, फिर लक्ष्मी लक्ष्मी पे फोकस किया जाएगा, पैसा, है ना। यहाँ पे एक कहावत बताई है मैंने, अदरवाइज मत लेना इस चीज़ को। पॉइंट खैर यहाँ पर हमारा इतना सा है कि बाईजूस जो है वो कहीं ना कहीं खतरे में है। कंपनीज एक्ट 2013 के बेसिस पे सीधा ये लिखा हुआ है कि ऑडिटिंग करवाई जाएगी कंपनी की, उसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगा और फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो मार्च 31 2022 तक का तैयार होकर के, और फिर जो जनरल मीटिंग्स होती हैं बाईजूस की, बोर्ड लेवल की, गवर्नर लेवल की, बोला उस मीटिंग में उसमें ये रिपोर्ट जो थी वो 30 सितंबर 2022 को सबमिट होनी थी। कहने का मतलब ये हुआ कि 2021, 1 अप्रैल 2021 से लेकर के 31 मार्च 2022 तक का जो भी अकाउंट्स का मैनेजमेंट है बाईजूस का, वो ऑडिट होकर के एक रिपोर्ट तैयार होनी थी जो कि कंपनीज एक्ट 2013 के बेसिस पे है। और उसके बेसिस पे ये भी है कि वो जो रिपोर्ट है वो अब जैसे मार्च 2022 की हम बात कर रहे हैं कंप्लीट ईयर की, तो बोलो वो रिपोर्ट सितंबर 30 2022 को जो जनरल मीटिंग हुई, एनुअल मीटिंग, उस मीटिंग में वो रिपोर्ट सबमिट होनी थी, वो रिपोर्ट ही सबमिट नहीं की गई। इसके अलावा लोन चल रहा है, बोलो लोन रिटर्न करना था बाईजूस को, लगभग 1.2 बिलियन डॉलर का लोन रिसेंटली रिटर्न करना था, उसके ऊपर ब्याज जाना था, ठीक है, पर वो ब्याज भी नहीं गया, इसका मतलब डिफॉल्ट भी कर गई वहां पे। तो ऐसी परिस्थितियों में हालात हो रहे हैं खराब। और कंपनी की वैल्यूएशन आप देखो 24 बिलियन डॉलर्स की थी, जो कि 8.4 बिलियन डॉलर पे आके टिक चुकी है। तो ये हालात हैं कि किस तरीके से बाईजूस है वो डिक्लाइन कर गया, स्पीड से, बहुत ज़्यादा स्पीड से डिक्लाइन कर चुका है, ठीक है। और इन्वेस्टर्स की बात करें तो लगभग 5 बिलियन डॉलर का तो इन्वेस्टमेंट है। अब इन्वेस्टर भी नहीं चाहेंगे कि ये कंपनी डूबे, क्योंकि एक चीज़ आप भी समझो कि अगर एक कोई भी कंपनी किसी भी सेगमेंट में अगर डिक्लाइन करना शुरू कर देती है ना, तो फिर उसका एक रिपल इफेक्ट आता है दूसरी कंपनीज पर भी, मार्केट में पूरा शॉक आता है। तो इन्वेस्टर जब पैसा निकाल लेंगे तब और प्रॉब्लम आ जाती है फिर कंपनियों को। तो ये सिनेरियो जो है बाईजूस में भी दिख रहा है। ये देखो 1.2 बिलियन डॉलर का ये था लोन, ठीक है, 40 मिलियन का मतलब 4 करोड़ डॉलर्स का ये एक तरीके से ब्याज जाना था, पर वो नहीं दे पाए, 5 जून को डिफॉल्ट कर गए, इस वजह से ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम चल रही है, ठीक है। लोन है लोन बी, जिसको टर्म लोन बी भी बोल सकते हैं हम, उसके उसकी बात ये चल रही है कि 1.2 बिलियन डॉलर का ये लोन था, ठीक है। तो यही चीज़ बताई जा रही है, हालात जो है थोड़े टाइट बताए जा रहे हैं, ठीक है। बाकी अब आगे देखते हैं क्या होता है।
कुछ कह नहीं सकते, अभी क्लैरिटी नहीं है। बाकी हाँ, कंपनी की वैल्यूएशन इतनी डिक्लाइन हो चुकी है, पर ये गलत मैसेज चला जाएगा अगर ऐसे कंपनी कोई कोलैप्स करती है तो। ठीक है जी, स्टार्टअप इकोसिस्टम के लिए मेनली। अब एक तरफ तो कंपनी की परफॉर्मेंस डाउन जा रही है। अच्छा आप देखो रिसेंटली पाँच परसेंट वर्कफोर्स को भी फायर किया है, जॉब से निकाल दिया बायजूस ने, ठीक है। और दूसरी तरफ आप नज़र डालोगे इधर कि बायजूस का ये कहना है, बोले कि जो लेंडर है जिसने लोन दिया है, बोले वो बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, बोले हैवी हैंडेड अप्रोच है उनकी, इनका ये कहना है। तो इस तरीके के सिनेरियोज जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। आगे चलें, नेक्स्ट आर्टिकल है समोसा कॉकस। देखो इस आर्टिकल में मेन चीज़ जो है, ये मतलब क्या है इस वर्ड का। देखो इस मतलब का, इस वर्ड का मतलब है, ये पहली बार यूज किया था 2018 में, और किसने यूज किया था? यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, मतलब यूएसए की जो लोकसभा ना उसके मेंबर हैं, ठीक है, वो जो कि इंडियन ओरिजिन से हैं, नाम है उनका राजा कृष्णमूर्ति। उन्होंने ये समोसा कॉकस करके एक वर्ड यूज किया था। ये बेसिकली इलेक्ट होकर के आते हैं इलिनॉइस, वहाँ का स्टेट है, वहाँ का एट्थ डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ से ये इलेक्ट होकर के आते हैं। और उन्होंने ये कहा था कि जो इंडियन कम्युनिटी अमेरिका में इलेक्ट, अमेरिका की कांग्रेस में इलेक्ट होकर के आती है, उनका जो एक ग्रुपिंग है उसी को बोला गया था समोसा कॉकस, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप देख सकते हो, ये एक आइडेंटिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जा सकता है, ठीक है ना। इसमें एक तरीके से देखो यहाँ पे इंडियन स्लैंग्स, ये इंडियन आइडिया तो हो ही गया, समोसा आपको पता ही है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये नाम रख दिया गया। वैसे देखा जाए तो यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में इंडिया की रूट्स की अगर बात करें तो पांच तो मेंबर हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में, और एक वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस हैं, वो इंडिया से अपना लिंक रखती हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये सारे के, और जो कि लीडर ऑफ सेनेट है, ठीक है ना। और आप देख सकते हो ये जो जितने भी छः के छः मेंबर्स हैं यूएस कांग्रेस में इंडियन ओरिजिन के या इंडियन कम्युनिटी से एसोसिएटेड, तो वो छः के छः डेमोक्रेट्स हैं, मतलब डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। नाम यहाँ पे दिया हुआ है, एक तो श्री संबल थानेदार, एक है डॉक्टर अमी बेरा, एक है रो खन्ना, एक है प्रमीला जयपाल, ठीक है, और इसके अलावा राजा कृष्णमूर्ति खुद हैं, ठीक है। तो पांच तो ये हो गए और एक कमला हैरिस हो गई। ये सब के सब डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। यूएसए में जितनी पॉपुलेशन है ना उसका एक परसेंट से भी कम है इंडियंस, पर इनकम टैक्स पेमेंट की बात आए तो सौ परसेंट इनकम टैक्स में से छह परसेंट तो इंडियंस के द्वारा ही पे किया जाता है।
फिर इसके अलावा देखा जाए तो 40 इंडियन अमेरिकन ऐसे हैं जो कि अलग-अलग यूएसए में अलग-अलग ऑफिसेस के लिए इलेक्ट हो चुके हैं। उनमें से 35 और इसके अलावा 35 इंडियन ओरिजिन के जज भी हो चुके हैं वहाँ पर, या तो हैं या फिर हो चुके हैं। तो कहने का मतलब इंडियन कम्युनिटी का अच्छा खासा वहाँ पर पकड़ है अगर यूएसए की बात करें। पर एक जो प्रॉब्लम है वो हमने डिस्कस की थी एडिटोरियल पेज पे कल, क्या था कि कल्चरली कलेक्टिव आइडेंटिटी के लिए कभी भी ये डिमांड या फाइट नहीं करते हैं वहाँ पे। एक लिबरल सिटीजन की तरह तो बिहेवियर बहुत शानदार है, पर जब बात आए कि इंडियन कम्युनिटी के लोग अपने खुद के इंटरेस्ट के लिए पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर प्रेशर बनाए कि भाई आप हमारे इंटरेस्ट के लिए काम करोगे तो ही हम आपको फंडिंग देंगे, तो ही हम आपको एक तरीके से सपोर्ट करेंगे, पर ये बात कोई भी नहीं करता कलेक्टिव आइडेंटिटी वाली। बोले ये चीज़ कहीं ना कहीं कम है, बाकी सब चीज़ों में बढ़िया है। इंडियंस आराम से सीईओ लेवल पे है, टैक्स देने में एक नंबर है, जब भी इलेक्शंस के लिए फंडिंग राइज की जाती है तो उस टाइम पर भी पैसा दबा करके दिया जाता है, पर कलेक्टिव आइडेंटिटी की प्रोटेक्शन की बात में पीछे रहते हैं इंडियन ओरिजिन के जो अमेरिकन्स हैं। तो ये बात है, ठीक है। अगला आर्टिकल है कि भैया केवल बंदूक देने से फॉरेस्ट गार्ड प्रोटेक्ट नहीं होते हैं, उनको कुछ अधिकार भी देने होते हैं। होता क्या है कि अभी उड़ीसा के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में छह मेंबर्स की एक पेट्रोलिंग टीम जो थी वो अपने पूरे रूट पे चल रही थी, उनमें से एक इंडिविजुअल को मार दिया जाता है, ठीक है, वहां पर पोचर के द्वारा। पोचर मतलब इलीगल हंटर्स जो होते हैं उनके द्वारा। तो ये चीज़ कोई पहली बार नहीं है, बोला पिछले कुछ समय में मई 22 को भी ऐसा ही देखने को मिला था कि सिमलीपाल में ही एक और डेथ वहां पे हुई थी। कहने का मतलब दूसरी डेथ है ये मई से लेकर अभी तक। तो ऐसी परिस्थितियों में देखो फॉरेस्ट गार्ड्स का जो काम है वो रहता है कि कैसे भी करके एंडेंजर्ड एनिमल्स की प्रोटेक्शन हो, trees, sand, boulders, minerals, forest, कुल मिलाकर के जितना भी फॉरेस्ट रिसोर्स है उसकी प्रोटेक्शन की रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉरेस्ट गार्ड्स पे रहती है, उनके कंधों पे रहती है। तो ऐसी परिस्थितियों में उनके ऊपर खतरा भी मंडराया रहता है कि जो इलीगल हंटर्स होते हैं, पोचर्स होते हैं, वो उन पे अटैक कर दिया करते हैं। तो ऐसे में हमारे यहाँ पर क्या पर क्या प्रोविजंस किए जा किए हुए हैं जिससे कि एक जो गार्ड, फॉरेस्ट गार्ड है वो अपनी खुद की प्रोटेक्शन कर सके। देखो गार्ड्स को आर्म्स दिए जाते हैं, ऐसी बात नहीं है कि हथियार नहीं दिए जाते, जैसे कि point three zero three S to INSAS rifle हो गया, एस एल आर्स है वो दिए हुए रहते हैं, twelve bore shotgun, point three two, point two two calibre revolvers, ये सब मिलता है।
पर प्रॉब्लम क्या होता है कि यहाँ पर जो एक पॉइंट है कि वो अपनी सेल्फ डिफेंस के लिए उस हथियार को यूज कर सकते हैं। अब सेल्फ डिफेंस के लिए हथियार को यूज कर सकते हैं तो यूज तो करने के लिए अलाउ किया हुआ है, पर अगर किसी फॉरेस्ट गार्ड ने उस हथियार को यूज कर लिया और किसी पॉचर या किसी इंडिविजुअल की जो कि ऑपोजिशन में है फॉरेस्ट गार्ड के उस परिस्थिति में जब जंगल में वो घूम रहे हैं, तो उसकी अगर डेथ हो गई तो फॉरेस्ट गार्ड को ये साबित करना पड़ेगा कि उसने सेल्फ डिफेंस में यूज किया था वो हथियार। तो ये चीज़ जो है ना कहीं ना कहीं उनको वीक बना देती है। और कई बार तो ऐसी होती है बात कि फॉरेस्ट गार्ड के पास जो हथियार हैं उनकी ट्रेनिंग ही नहीं है उनको उसको चलाने की, तो ऐसे में उनका हाल हो जाता है ख़राब। ठीक है, तो आप देखो सिमलीपाल जो है वो बेसिकली रेड कॉरिडोर का पार्ट है। रेड कॉरिडोर का मतलब क्या हो गया आप जानते हो, जहां पर नक्सलिज्म फैला हुआ है। ठीक है, एक बार आप मैप देखो तब आपको समझ में आएगा। अभी आपके सामने स्क्रीन पर आप नज़र डाल सकते हो, देखो कि ये है रेड कॉरिडोर, ये कर्नाटका वाला एरिया, आंध्रा, तेलंगाना, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और वेस्ट बंगाल, यहाँ तक ये नक्सल अफेक्टेड एरिया है। ठीक है, तो इसी को बोल दिया जाता है रेड कॉरिडोर। तो कहने का मतलब ये है कि उड़ीसा का सिमलीपाल रीजन जो है वो इसी में, इसी एरिया में आता है जहां पर नक्सलवाद बहुत ज़्यादा है, जिनको कंटेन करना अपने आप में वैसे ही खतरा है बहुत ज़्यादा। और यहाँ पर फॉरेस्ट गार्ड्स को अलाउ नहीं कर रखा है कि वो अपनी गन्स जो हैं वो कैरी कर सकते हैं क्या। तो कहने का मतलब ये है कि निहत्था कर दिया। वहीं पर राजस्थान के, राजस्थान सरकार के द्वारा उन्नीस सौ चौरानवे में एक गाइडलाइन इशू की गई जिसमें ये बोला था कि हाँ भाई जो फॉरेस्ट स्टाफ है वो हथियार तो ले जा सकता है, पर वही चीज़ है कि हथियार ले जाने से पहले उसको यूज़ करने से पहले उसको बहुत कुछ सोचना होगा कि हाँ जी क्या परिस्थितियों में वो काम करेगा। और बोला मेन काम जो है वो डिफेंस का है, जो कि सेक्शन 96 से 106 इंडियन पीनल कोड के अंडर में उनको वेपन यूज़ करने के लिए अलाउ करता है कि हाँ जी एक इंडिविजुअल जो है वो अपनी खुद की प्रोटेक्शन के लिए हथियार रख रहा है और उसको यूज़ कर रहा है। ठीक है, पर प्रॉब्लम कहाँ आ जाती है कि उसको खुद को साबित करना पड़ेगा, जस्टिफाई करना पड़ेगा कि उसने जब हथियार यूज़ किया फॉरेस्ट गार्ड ने तो खुद की डिफेंस में किया था, ना कि एग्रेशन में। तो ये एक पॉइंट कहीं ना कहीं मुश्किलों में डाल देता है। फिर बताया जा रहा है जुलाई 2010 में असम गवर्नमेंट के द्वारा एक नोटिफिकेशन रिलीज किया जाता है, सेक्शन 197 क्लॉज 2 सीआरपीसी, ठीक है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। उसके बेसिस पे अगर देखें तो उसमें ये कहा कि जो भी फॉरेस्ट ऑफिसर्स हैं, मेनली हम असम की बात कर रहे हैं, बोलो उनको अपनी खुद की फायर आर्म है वो यूज़ करने का पूरा अधिकार है और उनके खिलाफ में कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं चलेगी।
कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं चलेगी अगर वो हथियार यूज करते हैं। हाँ, छोड़ करके कि अगर मजिस्ट्रियल लेवल की कोई इन्वेस्टिगेशन होती है और उसमें ये पता पड़े कि हाँ जी जो फायर आर्म थी वो अननेसेसरी था, अनवारंटेड था, एक्सेसिव था, तो बोले कहीं ना कहीं क्रिमिनल प्रोसीडिंग फॉरेस्ट गार्ड के खिलाफ में हो सकेगी। बाकी फॉरेस्ट गार्ड फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, खुद की डिफेंस के लिए अगर वेपन यूज करता है तो बोले कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेम चीज 2012 में महाराष्ट्र में भी लगा दी गई थी वहां की सरकार के द्वारा। अब ये जो 2010 वाला नोटिफिकेशन था असम गवर्नमेंट का, इसको काजीरंगा एक्सपेरिमेंट के नाम से भी जाना जाता है। होता क्या है कि ये हाईलाइट होती है काजीरंगा एक्सपेरिमेंट के नाम से। 2017 में एक रिपोर्ट पब्लिश करने की कोशिश करता है बीबीसी, और उसके द्वारा क्या कहा जाता है कि बोला असम में जितने भी नेशनल पार्क और सेंचुरीज है वहां पर बहुत गलत तरीके से सिक्योरिटी फॉरेस्ट गार्ड्स को जो दिया हुआ अधिकार है उसका बहुत गलत यूज होता है, लोगों को बहुत बुरे तरीके से मारा जा रहा है। फिर बाद में बैन कर दिया बीबीसी के इस रिपोर्ट को, बीबीसी को ही बैन कर दिया, बोला कि तुम इस तरीके से नहीं काम करने दोगे हमें, तो बीबीसी को कर दिया बैन, बोला कि तुम तो अपना काम बंद करो। फिर उसके बाद में गुवाहाटी हाई कोर्ट में मुद्दा पहुंचता है, 400 पेज की एक रिपोर्ट भी सबमिट की जाती है, पर उसमें यही चीज़ क्लियर होके आई कि जी सिक्योरिटी देना ज़रूरी है। क्योंकि होता क्या है, देखो यहाँ पे 2000 से लेकर के 2010, 2010 में नोटिफिकेशन आई गया था, है ना, जिसमें ये बोला था कि क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं शुरू होगी अगर हाँ मजिस्टीरियल लेवल पे कोई इन्वेस्टिगेशन पता पड़े कि हाँ जी गलत तरीके से यूज़ हुआ है तो एक बात अलग है। बाकी काजीरंगा नेशनल पार्क में देखा जाए तो 2000 से लेकर के 2010 तक 17 पोचर्स की डेथ हुई, मतलब शूट कर दिया गया उनको, और 68 राइनोज की डेथ हुई थी उस टाइम पे। वहीं पर जैसे ही 2010 में नोटिफिकेशन आता है तो पोचर्स की डेथ तो राइज हुई 17 से बढ़कर के 59, बट राइनोज की जो किलिंग है वो अभी भी कम नहीं हुई। पर एक ट्रेंड जो है वो 2016 के बाद में देखने को मिला या 2017 के बाद में देखने को मिला कि वहां पर केवल 20 राइनोज की ही डेथ हुई है, 20 राइनोज को ही मारा गया है इलीगल हंटिंग या पोचिंग के बेसिस पे। तो इसके लिए बहुत बड़ा कारण क्या है कि वहां पर अब पोचर्स को पॉलिटिकल पेट्रोनेज नहीं मिलती है। तो ये तो देखो बहुत बड़ा कारण है। हमारे देश में कहीं पर भी कोई भी गफले, कोई भी चोरी या कोई भी गड़बड़ काम होता है ना, तो उसमें पॉलिटिशियंस जब तक इन्वॉल्व नहीं होते हैं तब तक तो देखो सब कुछ सही तरीके से चलता है। और पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पेट्रोनेज मिलनी शुरू होती है ना उस गलत काम को, तो काम वो ईजीली चलता है, स्मूथली चलता है, जैसे कि आप अपने चारों तरफ देख भी सकते हो। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
फिर आगे बात करें तो एक बहुत बड़ा इशू जो आता है वो ये कि फॉरेस्ट एरिया में जो लिविंग कम्युनिटी है, आपको पता है ट्राइब्स रहती हैं, तो उनके साथ में एक तरफ तो फॉरेस्ट स्टाफ के मेंबर और वर्सेस या आमने सामने हो जाया करते हैं फॉरेस्ट लिविंग कम्युनिटी, तो वहाँ पर एक कहीं ना कहीं रिलेशनशिप पर बहुत ज़्यादा दुश्मनी वाला बन जाता है। वैसे आपको इसी लगे हाथ फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006 के बारे में पढ़ लेना चाहिए, UPSC प्रीलिम्स में बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं, अच्छे से पढ़ लेना उसको। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि कहीं ना कहीं ये रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा हॉस्टाइल है, दुश्मनी भरी रहती है। S C S T act जो है, S C S T atrocities act, उसके बेसिस पे फॉरेस्ट गार्ड्स के खिलाफ में कई बार कार्रवाई भी हो चुकी है। S C S T act आपको बताया 1989 प्रोबेबली, ठीक है। इसके अलावा बताया जा रहा है इंटरनेशनल रेंजर फेडरेशन के द्वारा ये बताया जा रहा है कि इंडिया में लगभग 31 फॉरेस्ट फील्ड स्टाफ की डेथ हुई है 2021 में, सिर्फ 2021 में, ठीक है। उनमें से 8 तो है होमिसाइड, जहां पर आमने सामने लड़ाइयाँ हुई है पोचर्स की गोली की वजह से, और बाकी जो हैं वो बोले कभी तो फॉरेस्ट फायर की वजह से, कभी हाथी से कॉन्फ्लिक्ट की वजह से, कभी राइनो अटैक की वजह से, कभी मोटर एक्सीडेंट की वजह से हुई है। तो ये बताया जा रहा है कि रिपोर्ट कहीं ना कहीं एक और चीज़ शो करती है। हाँ, पोचर्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, इसको टैकल करना ज़रूरी है, बट और भी कई कारण है जिसकी वजह से फॉरेस्ट गार्ड्स की डेथ होती है। तो उस केस में देखो, एक तो हथियार अगर दे दो तो ट्रेनिंग तो दो एटलीस्ट। जैसे यहाँ पर एक केस बताया जा रहा है, मैं आपको बताऊँ, माउंट आबू राजस्थान का केस है, ठीक है। तो उसमें बंदे के ऊपर, माउंट आबू राजस्थान का नहीं कहीं और का केस है, इसमें होता क्या है कि एलिफेंट अटैक कर देता है और उसको रोकने के लिए अगर वो थोड़ा फायर फायर कुछ करने की कोशिश करे तो उसको बंदे को खुद को बंदूक चलानी नहीं आ रही, तो ये प्रॉब्लम आ गई। तो बोले ये चीज़ें कहीं ना कहीं देखने को मिल जाती हैं। तो इनको समझना, एक बैलेंस मैनर में काम करना ज़रूरी है, हथियार देने से काम ही नहीं होगा। इंडिया यूएस डील है नेक्स्ट आर्टिकल, इसमें जो पॉइंट्स है वो मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, टू the point हम वही बात करेंगे। सबसे पहले तो इंडिया यूएस के बीच में ये कोलैबोरेशन या फिर एंगेजमेंट बढ़ी क्यों है, इसके पीछे सीधे पॉइंट बताए जा रहे हैं। एक तो रशिया की चाइना के साथ में नो लिमिट फ्रेंडशिप जो हुई, ठीक है, 2021 में, बोले ये एक बहुत बड़ा कारण, 2022 में ये बहुत बड़ा कारण बन गया कि चाइना का साथ रशिया बिल्कुल देगा, तो हम चाइना को कैसे कंटेन करें, तो दिल्ली के लिए ज़रूरी हो गया कि अपनी ज़रूरतों को डाइवर्सिफाई करें, कैसे हम हमारी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं। दूसरा ये कि रशिया का जो डिफेंस सिस्टम है उसके ऊपर सवालिया निशान, कि आप तो बोल रहे थे 7 दिन में युद्ध खत्म होगा, 500 दिन तो हो गए आपको लड़ते हुए, तो रशियन रोबस्टनेस के ऊपर भी सवाल उठ गया। तीसरा, मॉस्को जो है अब इतना ज़्यादा कैपेबल एनफ नहीं है क्योंकि फंड्स की कमी है, क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज ने लगा रखे हैं सैंक्शन, तो इनके पास में ना तो इनोवेशन हो पाएगा, ना कोई कटिंग एज टेक्नोलॉजी बेसिस पे नए वेपन डेवलप कर पाएंगे। तो ऐसे में हमने क्या देखा कि जी रशिया पे हम ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रह सकते, आज हमें दुश्मन के बराबर या दुश्मन से ज़्यादा टेक्नोलॉजी वाले इक्विपमेंट अगर हमारे पास में होंगे डिफेंस के, तो ही हम अपने आप अपने आप को सिक्योर कर पाएंगे। तो इसलिए हमने यूएसए के साथ एंगेज किया और इस चीज़ के लिए हमें धन्यवाद देना होगा अगेन चाइना के शी जिनपिंग का, कि वो लगातार अपनी एग्रेशन दिखा जा रहा है, डिक्टेटरशिप के आइडिया पे रूल कर रहा है, और वही चीज़ कहीं ना कहीं इंडिया को ट्रिगर कर गई कि भैया खुद की ज़रूरतें हमें, खुद की सिक्योरिटी, खुद की सेफ्टी खुद के हाथ। ठीक है, फिर बात आती है यूएसए में, तो देखो यूएसए में इंडियन कम्युनिटी का बहुत बोलबाला है। पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स की हमने समोसा कॉकस की बात की, इसके अलावा सीईओज बात देख लो, है ना, अमेरिकन सिस्टम में बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं आज इंडियन कम्युनिटी के लोग। ठीक है, और जिस तरीके से इंडियन कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन है और जिस तरीके से इंडिया ने एंगेजमेंट की है यूएसए के साथ आज के टाइम पे, उस तरीके से कोई दूसरा कंट्री आज के समय में यूएसए के साथ एंगेज नहीं कर सकता। इतना इजी गोइंग नहीं रहेगा जितना इजी गोइंग इंडिया के लिए रहा, क्योंकि इंडियन कम्युनिटी वहां पर बहुत प्रोडक्टिव रोल प्ले कर रही है। ठीक है जी, इसके अलावा देखा जाए तो जो बाइडन ने भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को रॉबर्ट फ्रॉस्ट की बुक दी है, stopping by woods on a snowy evening, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, ये लिटरेचर वाले पढ़ते हैं, इंग्लिश लिटरेचर वाले। The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. समझ गए होंगे, मेहनत करना बहुत बाकी है, काम करना भी बहुत बाकी है। ठीक है जी, तो ये था पूरा मुद्दा, डिस्कशन यहीं पे खत्म है। Thank you very much.